हिमाचल प्रदेश में स्क्रप्ट टाइफस और आई फ्लू के मामले बढ़ रहे हैं और इसको लेकर स्वास्तिय विवाग की क्या तयारी है और अस्पतालों में क्या स्थिती है इसी विशेपर बाचीत के लिए खबरे अभी तक के साथ मौजूद हैं स्वास्तिय मंतरी करनल जानेंगे सर जो यह आई फ्लू है खासतोर पर और इसके सासा जो स्कव टाइफस है उसके मामले प्रदेश में काफी बढ़ रहे हैं स्कव टाइफस से तो दो मौते भी हुई है किस तरह की तैयारियां हैं और यह बढ़े ना इसको लेकर भी क्या आडवाईजरी स्वास्त भी भागने दी हैं हाँ इस वार की जो यह एक्सेसिव रेंज हुई हैं बहुत ज्यादा नुक्सान हुआ है और वाटर बोर्न डिजीजिस भी बहुत सी देखने को मिली हैं तो अभी तक हमें आई फ्लू के जो कल कि शाम तक का फिगरता हो दोहजास साथ सो चाली केसिस हमा बाटते दीरे दीरे प्रयास किया जा रहा है कि लोग अपनी पर्सनल हाइजीन और इसके लिए बताएं वह सारे स्टेप आपको बताऊंगा इसके इलावा डेंगू को हमारे पर कोई केस ने भी तकाया है लेकिन हैपिटाइट जॉन्डिस के पांच केसिज आए हैं और स्क कार से यह देखा गया है कि जो हमारी प्राइमरी हेल्थ सेंटर की चेन है श्रिंखलावद ओपर तक के जितने भी स्वास्ते संस्तान हैं सबको निर्देश दिये गये हैं कि अवेरनेस कैम्प गाउं के लेवल पर ग्राउं के पंचायत लेवल तक बताए जाएं जो पांग पाड़ी में के यह चीज अब जैसे आई फ्लू है यह तो इस परसनल हाईजिन के साथ होता अपना रुमाल रोज दोना चाहिए और एक दूसरे के रुमाल को इस्तेमाल ना करें बच्चे स्कूल में जाते हैं उनको अच्छी हेल्थ और हाईजिन से खाएं इसी प्रकार से सब लोग उबले पानी को पीएं तो मैं समझता हूं कि जैसे डाइरिया के और दूसरे के सीज में काफी कम ही आएगी कई गला सड़े फल ना खाएं और इस पकार से यह कुछ खाने में भोजन में भी अपना ध्यान रखें और पानी फास कर जिसके इसी बेसिकली पानी से ही और सब गाउं में यह कम से कम जाये कि हम इसके बारे में जाग रुक रहें ताकि यह बीमारी आगे ना फैले और हमारे इन दुक केसिज हैं वहीं पर रुक जाएं और इसमें सुधार हो मैं देकि आप दीरे-दीरे केसिज नीचे आ रहे और जैसे जैसे लोगों का एड़क पर हो जाते हैं तो इस तरह से कोई आइसलेशन बार्ड या इस तरह की गई है हॉस्पिटल में हाँ नहीं जहां तक आइसलेशन बार्ड इतना तो सभी जगाओं में हम लोगों ने इंतिजाम किये हैं कि चाहे वो कोई भी हॉस्पिटल हो उसमें जो ऐसे केसी जाए उनको एक दम ट्रीट किया जाए और कोई ऐसी अपती अभी तक नहीं आई है जहां पर हमारे पास जगा ना हो हमने चिन्नित किये हैं कि कम से कम एक कमरा ऐसा रखा जाए जहां पर ऐसे केसी जाए जिनको हम ज़्यादा लोगों को भीच में ना ले जाए ज़्यादा सीरियस केस आ आये हैं परंतु प्रयास किया जा रहा है कि लोगों को पूरी के पूरा उपचार मिले और पूरा ध्यान मिले और उनको आई सुरेशन वार्ड में रखा जाए क्यूंकि डिजास्टर प्रदेश में है और आज भी हम देख रहे हैं कि बारिश से लुकसान बहुत ज्यादा हुआ है लेकिन एक चुनौती जो अब सरकार के पास है रिस्टोरेशन का काम जो पूरा भाली का काम होना है केंदर से आपको लगता है कि मदद जो मिलनी जो यह डिजास्टर हुआ है उस दिन से लेके प्रार्थन रही है कि यह बहुत एक अप्रतियाशित रूप का मतलब उस्टेंटिट साट आफ लॉस हुआ है कलोसल लॉस हुआ है इतनी बिल्डिंगों का गिरना इतने रास्तों का गर जाना इतने नेशन हाईवे का खासकर दोस्त हो जाना अपने में एक बहुत बड़ी नेशनल एक्स चेकर पे भी वजन है और एक प्रकार से इसका पुंदर निर्मान करने में एक बहुत बड़े धन की आवशक्ता बढ़ेगी लो डाउट तो पहले ही दिन से हमने प्रास्ता की मैंने भी को यह क्या दो जो कॉन् के सब्सक्ता बाट opens you får顷 जा सब्सक्रच बाबे तरह आए नेशनल के नेशनल लीडर भी आ। यहां पर जग्वदाश नडड़ा जी जो हमारे राश्ट्रिय धक्ष अभारती जन्ता पार्टी के हमारे अनुराग ठाकुर जी भी आई जो केंद्रिय मंत्री हैं और सब लोग उन्हें आश्रासन दिया है कि यहां के मेगनिचुर को दे कर इसको एक ऐसे लेवल से जायता मि निवा रहे हैं पर तो अभी तक राश्टी हुष्टा की हम इंतजार कर रहे हैं और सरकार से प्रार्शना भी करते हैं कि हमें एक बड़े लेवल की आर्थिक पैकेज दिया जाए ताकि हम इससे बाहर रहा है और पुनर निर्मार और रीकंस्रक्शन में अपनी पूरी भू और चीजे रही आप क्योंकि खुद सोलन जिला से भी तालुक रखते हैं तो आपको क्या लगता है कि कहां कमिया रही और अब सुधार की क्या गुंजाईश है एक बड़ा हिस्सा नेशनल हाईवे का मेरी अपने निर्वाद चंग शेतर से गुजरता है सोलन निर्वाद च ली थी और मैं तो इसके पिल को भी पक्ष में नहीं था कि इससे यहां फोर लेनी किए जाए बिकॉज यह इतने फ्रेजाईल माउंटन हैं और इन फ्रेजाईल माउंटन में से एक इतने रिक्षों का जो कम से कम ऐसा अंदाजा लगया जाता कि बड़ी रेरेस वराइटी क बहुत बड़ी संक्या में रिक्ष कटे हैं और वह भी देवदार जैसी वराइटी जो दुनिया के जंगलों में अगर ब्लैक फरस्ट जर्मी को भी कंपेर किया जाए उससे भी बैटर हमारे रिक्ष की जो संक्या है बताई जाती है रिक्ष की जो गणना है वह बड़े गुदर देखा जो हमारे मिनाली का जो आईवे बन रहा है और जो इस खशेते से गुजर रहा है उसमें पांच जगा टनल बने तो उससे काफी संक्या में कमी है तीसरी चीज जो यहां पर ध्यान नहीं दिया गया वह यह था कि भही आफ्टर आल जब ऐसी कोई आपदा के लिए हम कैसे कौन सी टेकनोलोजी सुमालने मैंने टीफ इंजी को स्वैम बुलाया जब लोग डाकर नस्दीख हमारी दिवाल गिरी मैंने का आप देखिए नाइटीन फॉर्टी एट तक की जो दिवाल लगी है वह आपके सामने है वह आज विस रक्षित है उसके साथ आप कम से कब सुधार हो और जो भी सुधार अभी होस्ता हमारे माने मुख्यमंतर ने स्वहम इस बात को माने गुच्खडीज के साथ जो भूतल परिवहन मंतरा ले देखने और जिसके सबक लाज जमार के निचे आते हैं क्योंकि कही ना कही तो बड़ी बारी गलती हुई है जि इसको हमें इस तब ध्यान देनी की जूरत है बिलकुल स्वास्ते मंतरी डॉक्टर करनल धरनम शांडिल इस बक्त खबरें बितक के साथ थे और इन्होंने कहा कि जो परदेश में स्क्रब टाइफस और बाकी जो जल जनित रोग हैं उसको लेकर एडवाईजरी जारी की गई है ग्रामीन स्तर तक जो ग्राम की पंचाइते हैं उन तक ये एडवाईजरी पहुंचाई गई है और इसके साथ जो प्राकृतिक आपदा से इस बार नुक्सान हुआ है प्रदेश को उसमें राष्टियापदा के इंदर को इसे घोशित किया जाना चाहिए ये इनकी तरसे है